हेलो स्टूडेंट्स, स्वागत है आपका आपके अपने YouTube channel ShivaOnlineClasses में। दोस्तों आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं आपके रिजल्ट के बारे में। तो जैसा कि आपको सभी को पता है कि टेंथ क्लास का जो सीबीएसई का रिजल्ट था वो आज यानी कि दोस्तों 15 जुलाई 2020 के लिए 11 बजे के बाद में किसी भी समय एनी टाइम घोषित हो सकता है। ठीक है, तो 11 बजे के बाद में किसी भी समय आपका टेंथ क्लास का जो है वो रिजल्ट डिक्लेयर किया जा सकता है। तो आपके लिए दोस्तों करना क्या होगा, जैसे कि अभी मैं चेक कर रहा था कि सीबीएसई की जो वेबसाइट है C B S E dot N I C dot in, वो वेबसाइट ओपन ही नहीं हो रही है, अभी से ओपन नहीं हो रही है। तो मैं आपको इस वीडियो में बताऊंगा कि अगर आपकी भी, आपके सामने भी इसी तरह से प्रॉब्लम आए तो आपके लिए अपने रिजल्ट को कैसे डाउनलोड करना है, कैसे देखना है। तो दोस्तों उसके मैं आपके लिए बताऊंगा चार तरीके। ठीक है, सबसे पहला और सबसे अच्छा तरीका आपका ये होगा कि आपको क्या करना है, अपना जो रोल नंबर है और आपको जो इंडेक्स नंबर होता है और अपना व्हाट्सअप नंबर इस वीडियो के कमेंट बॉक्स में कमेंट करना है। जिससे दोस्तों क्या है, मेरे पास में हाई स्पीड नेट है तो यहाँ से दोस्तों मैं किसी भी वेबसाइट में एक्सेस कर सकता हूँ। जैसे कि आप सभी के पास में होगा मोबाइल या फिर आपके पास में मतलब नॉर्मल टाइप अगर नेट होगा तो आप इन वेबसाइट में आज किसी भी हालत में इंटर नहीं कर पाएंगे। तो आपके पास में सबसे अच्छा तरीका यह है कि आप अपना WhatsApp number, index number, roll number इस वीडियो के कमेंट बॉक्स में कमेंट करें और जिससे क्या होगा दोस्तों, मैं आपका रिजल्ट डाउनलोड करके आपके द्वारा दिए गए व्हाट्सअप नंबर पर सेंड कर दूंगा। तो सबसे सिंपल तरीका तो ये हो गया। तो अभी देख लेते हैं दोस्तों, जो सीबीएसई की तरफ से ये जो नोटिस जारी किया गया है 14 जुलाई 2020 के लिए, तो यहाँ पर दोस्तों साफ-साफ लिखा हुआ है notification of result declaration class 10th examination 2020, result of class 10th examination 2020 conducted by CBSE will be declared tomorrow, मतलब आज 15 तारीख के लिए afternoon. Following is inform to the stakeholders. उसके बाद में दोस्तों यहाँ पर आप देख सकते हैं नंबर 1 में है result on the net. CBSE is hosting its result on net with the technical support of National Information Centre NIC Government of India. The students can access their result through the following website. तो यहाँ पर दिया गया है दोस्तों जो सीबीएसई जो रिजल्ट है वो National Information Centre Government of India की तरफ से के टेक्निकल सपोर्ट से दोस्तों जो है वो इन तीन वेबसाइट पर अपना रिजल्ट अपलोड करेगी। तो यहाँ पर साफ-साफ लिखा हुआ है, ये जो तीन वेबसाइट हैं उन पर भी आपको जाकर चेक कर लेना है। अगर आपका रिजल्ट इन पर आप इन वेबसाइट में एक्सेस कर पा रहे हैं तो आप अपना रिजल्ट यहाँ से भी डाउनलोड कर सकते हैं। तो वो तीनों वेबसाइट मैं आपको बता देता हूँ दोस्तों, आप नोट डाउन कर लीजिए। यहाँ पर सबसे पहले है W W W dot C B S E dot N I C dot in, ठीक है, नंबर 1 हो गया। नंबर 2 पे है दोस्तों W W W dot C B S C B S E results dot N I C dot in, ठीक है। और नंबर 3 पे है।
W W W results dot N I C dot in. ठीक है, वेबसाइट को मैं एक बार फिर से बता देता हूँ। नंबर वन पे है W W W dot C B S E dot N I C dot in, second पे है W W W dot C B S E results dot N I C dot in और नंबर थ्री पे है results sorry W W W dot results dot N I C dot in. इन तीन वेबसाइट से जाकर आप क्या है जो अपना रिजल्ट के लिए चेक कर सकते हैं। लेकिन ये वेबसाइट दोस्तों आज खुलने वाली है नहीं, तो इसलिए मैंने आपसे बोला है कि आप अपना रोल नंबर और आपको जो इंडेक्स नंबर होता है वो, स्कूल का कोड, जो भी इन्फॉर्मेशन रिजल्ट पर मांगी जाती है उसके लिए आप हमारे इस वीडियो के कमेंट बॉक्स में कमेंट करें और हम आपका रिजल्ट आपके व्हाट्सअप नंबर पर सेंड कर देंगे। ठीक है, नंबर टू पे आता है दोस्तों result to school. The school will automatically get their entire school result on their newly created official email IDs already informed by the board. तो यहाँ पर दोस्तों बताया जा रहा है कि स्कूलों की क्या है एक ईमेल जो रजिस्टर्ड ईमेल आईडी होती है उस पर भी क्या है सीबीएसई की तरफ से पूरे स्कूल का एकदम से बल्क में जो है वो रिजल्ट भेज दिया जाएगा। तो आपके पास में एक तरीका ये भी है, अगर ये वेबसाइट नहीं खुल रही हैं, आप अपना रोल नंबर और व्हाट्सअप नंबर भी कमेंट करना नहीं चाहते हैं, तो आप अपने स्कूल से प्रशासन से कांटेक्ट करके उनकी ईमेल आईडी भी आपका रिजल्ट आ जाएगा। आप उनसे भी अपना रिजल्ट अपने ईमेल आईडी या व्हाट्सअप नंबर पर किसी पे भी मंगा सकते हैं। ठीक है, अभी उसके बाद में मैं आपको, मैंने आपको जो शुरू में बताया था कि मैं आपको कुछ तरीके और बताऊंगा जहां से आप रिजल्ट को डायरेक्टली इन वेबसाइट पर जाए बिना ही डाउनलोड कर सकते हैं। ठीक है, तो अभी बात कर लेते हैं नंबर तीन की, CBSE goes digital and mobile. तो दोस्तों आपकी जो यहाँ पर मैं आपको हिंदी में बताना चाहता हूँ, साफ साफ लिखा हुआ है क्लास टेंथ एंड ट्वेल्थ दोनों के लिए है ये। तो अगर आप टेंथ या ट्वेल्थ किसी भी क्लास में हैं और आप अपनी marksheet, migration certificates, pass certificate and skill certificate, ठीक है, जो भी आप डाउनलोड करना चाहते हैं तो वो आप इस वेबसाइट से डिजी लॉकर से जाकर डाउनलोड कर सकते हैं। आपकी जो डिजिटल Marksheet होगी वो भी इस पर दिखाई देने लगेगी। तो ये Marksheet, ये दोस्तों वेबसाइट है, आपको टाइप करना है एच टी टी पी एस और इतना तो हो जाता है ऑटोमेटिकली, लेकिन आपको केवल यहाँ से इसके लिए टाइप करना है DigiLocker dot G O V dot in. ठीक है, इस वेबसाइट पर आप जाएंगे तो आप अपने Marksheet को भी डाउनलोड कर सकते हैं। तो चलिए दोस्तों अब मैं आपको बताने जा रहा हूँ वो तरीका जहाँ से आप इन वेबसाइट पर जाए बिना ही अपना रिजल्ट को जो है डाउनलोड कर सकते हैं। तो उससे पहले मैं आपको दिखा देता हूँ कि इनमें से एक भी वेबसाइट इस समय सुबह सात बज रहे हैं, एक भी वेबसाइट इस समय भी नहीं चल रही है। तो जब रिजल्ट आएगा तब ये वेबसाइट कैसे चलेंगी। तो सबसे पहले मैं आपके लिए यहाँ पर गूगल में टाइप करके दिखा देता हूँ W W W dot C B S E dot N I C dot in. ये देखिए मैंने इसको इंटर किया, अभी आप देखेंगे कोई भी इससे रिप्लाई नहीं आएगा, मतलब ये वेबसाइट जो है वो मैसेज आएगा दिस वेबसाइट कांट रीच्ड। तो जब तक ये वेबसाइट खुल रही है तब तक मैं आपको दूसरा तरीका बताता हूँ जहाँ से आप रिजल्ट को डाउनलोड कर सकते हैं। तो दोस्तों करना क्या है आपके लिए, सबसे पहले जाना है आपको अपने गूगल पे, वहाँ पर जाके आपको टाइप करना है यहाँ सिंपल सा सरकारी रिजल्ट, ठीक है, सरकारी रिजल्ट को आप टाइप करेंगे, उसके बाद में सबसे ऊपर जो आ रहा है इस पर आप क्लिक कर देंगे लिंक पे। उसके बाद में आपके सामने ये वेबसाइट जो है वो खुल जाएगी। नीचे स्क्रॉल करेंगे, यहाँ पर आपको तीन सेक्शन मिलेंगे, result, admit card, latest job. सबसे पहले आपको मिलेगा CBSE board 10th result 2020, इस पर आपको क्लिक कर देना है। ये देखिए सीबीएसई की जो वेबसाइट थी वो नहीं खुली, मैं बोल रहा था this site can't be reached, ठीक है। इसी तरह से तीनों साइट पर मैसेज आ रहा है। उसके बाद में आपको क्या करना है दोस्तों, इस पर क्लिक कर देना है। यहाँ पर क्लिक करने के बाद में आपके सामने कुछ इस तरह से इंटरफेस खुलकर सामने आ जाएगा, ये पेज खुलकर सामने आ जाएगा। उसके बाद में आपको जाना है सबसे नीचे, नीचे जाना है आपके लिए, और आपको क्या करना है, डाउनलोड क्लास टेंथ रिजल्ट। यहाँ पर दोस्तों ये जैसे ये लिखा हुआ है क्लिक here, क्लिक here, यहाँ पर भी मतलब आज 11 बजे के बाद में ये जैसे ही रिजल्ट आपका डिक्लेयर होगा, यहाँ पर भी एक लिंक आ जाएगा और उस पर आप क्लिक करेंगे, जैसे लिखा हुआ है लिंक एक्टिवेट ऑन 15 जुलाई 2020, मतलब ये लिंक है जो है वो 11 बजे के बाद में एक्टिवेट हो जाएगा। तो आप यहाँ पर इस तरह से क्लिक करेंगे और आप पहुँच जाएंगे सीबीएसई की official website पर डायरेक्टली। वहाँ से जाकर आप अपना रोल नंबर और अपना जो भी है इंडेक्स नंबर और अपना स्कूल की आईडी जो भी होती है उसको डालकर आप अपना रिजल्ट को डाउनलोड कर सकते हैं। तो दोस्तों यही थी आज की वीडियो में। वीडियो कैसी लगी कमेंट करके ज़रूर बताएं। अगर वीडियो पसंद आए तो हमारे YouTube channel ShivaOnlineClasses को सब्सक्राइब जरूर करें, क्योंकि दोस्तों मैं अपने चैनल पर इसी तरह से वीडियोस लेकर आता रहता हूं। तो चलिए दोस्तों, उम्मीद करता हूं वीडियो आपको पसंद आई होगी। लेकिन एक रिक्वेस्ट आपसे और होगी कि दोस्तों इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा जितना हो सके उतना शेयर करने की कोशिश करें, अपने दोस्तों तक पहुंचाएं, अपनी फैमिली तक पहुंचाएं, मतलब जो जो टेंथ में रिजल्ट देख सकता है किसी न किसी का, उन सबके पास में ये वीडियो पहुंच जानी चाहिए। तो सबसे पहले लेकर आए हैं दोस्तों हम अपने चैनल पर आपके लिए ये अपडेट। तो इसलिए दोस्तों एक सब्सक्राइब तो बनता है, तो प्लीज़ यार एक चैनल पर सब्सक्राइब जरूर मार दें और वीडियो को लाइक भी जरूर कर दें। तो चलिए दोस्तों कल फिर मिलेंगे एक नई वीडियो के साथ में, तब तक के लिए नमस्कार, जय हिंद, जय भारत।